Welcome to a brand new video आपको जैसा के पता है मैंने एक new playlist बनाई है जिसका नाम है go with the flow कि जो जो मुझे जिस तरह से मितलब मैं camera on करके बैठोंगा और जो जो मेरे दिन में आता जाएगा और मैं वह अपुस सुनाता जाओंगा और वह एक story की form में होगा तो आज की इस video में मैंने सुचा है क माँ exploration आता हूँ जो कि है मेरा हॉस्टल का experience from first day to the end यानि कि जो मैंने हॉस्टल में सीखा सिखा जो भी कुछ हुआ वह मैं सुनाओंगा और इसमें सबसे पहली बात है हॉस्टल के लिए वैसे तो मैं तकरीबन हॉस्टल में कम ही रहा हूँ दो तीन चार माह ही रहा हूँ इ लेकिन जब मैं हॉस्टल में पहली दफा जाने लगा तो मेरे जिन में था कि इस तरह होता है ने एक वड़ा प्लाजा होता है उसमें different stories होती है rooms होते है तो जो बंदा हॉस्टल में जाने के लिए रहने के लिए जा रहा है उसको एक room मिल जाएगा उसकी जिंदगी उसी में होगी और बड़ा खुश होगा लेकिन मेरा experience होगा तो पहले होस्टल जो था वो मैंने मुलतान होस्टल में रहूं तो जैसी मैं पहले होस्टल में एंटर हूँ तो वहां जिस तरह आप ऐसे समझ दो कि एक जंगल है जिस पे चार-पांच द्रक्त है और हर द्रक्त के ऊपर 40-50 परिंदे बैठे हुएं ठीक है तो यह वाला हिसाब था तो इस तरह उसकी चार-पांच मनजिला स्टोडी सी तो वहां से ऐसे कोई टैरस में ऐसे बैठा हुए कोई दर रहे कोई उद्धर रहे से सारे मतलब पबली कितनी ज्यादा उन्होंने ऐसे मतलब ना पिंजने मे लोगों को एक्याद कर दिया जाते हैं इस तरह से उन्होंने वहां पर भरतियां की हुए इसी लर्कों की जो के सब स्टूडेंस थे और इसकी एक वज़ए यह पी है क्योंके उस वक्त मैडिकल के एक्जैम्स जो थे ना इंट्री रेस्ट के लिए ना तो बहुत करीब थे जितने अधर उदर से लोग आए वे थे ना वो सारे होस्टेलों में रहने के लिए उसी जगह आए हुए थे ठीक है तो वहीं रहते थे वहीं एकैडमी से थी उन्हें जाकर पढ़ते थे और फिर जाकर वहीं पेपर सिस्ट्रम जो भी होता है वह साथ था तो इसलिए वहां से खुले डूले मॉल से यानि के हमें ऐसे था कि हमारा तो घर भी यहां कफी बड़ा होता है एक रूम और दूसरे रूम के दर्मियन फासला भी काफी होता है वैसे बंदा जब एजी होता है वेंटिलेशन एवरीफिंग नाइस और क्लीन हर चीज गूड होती लेकिन वह श आगे देखते हैं और होस्टल हम एक और होस्टल में गए होस्टल तक्रीम ठीक था लेकिन जब हमने इसका वाश्रूम वह भी देखना जूरी है तो जैसी हो खुला तो ऐसे था कि जिस तरह उस वाश्रूम की जिम्मेदारी यह थी कि उसमें चार-पांच सो लोगों को साफ करना है लेकिन उस वाश्रूम को साफ करने की किसी एक की भी जिम्मेदारी मुझे नदर नहीं थी जो उसकी हालत थी तो करते कराते वहां से निकले और फिर हम एक एक हॉस्टल मुझे फिर पसंद आई गया जिसमें पता नहीं क्या वजा थी या शायद वहां के कुछ लड़के तादा तादा हॉस्टल छोड़के गए थी या स्टेडी कंप्लीट थी जैसे मिस्टर ब्रेक था जो भी था मैंने भी दो तीन महीने के लिए वाला है ना था आइट्स की प्रिप्रेशन के लिए तो वहां से चंद दिनों के लिए ही एक्जिट हुए थे तो वहां एक पूरा रूम खाली था और दूसरे रूम आदे से जज़धा खाली था तो कुल वहां तीन रूम थे तो एक ही रूम था जिसमें चार पाश लड़के रहते थे लोग हो गई तो यह तरा मेरे थे करने के लिए जो बीस तरा से हॉस्से पहूंग लिए छूचे उसके बाद था हुस्ट्र के अंदर वेए अब होस्ते के अंदर आपको सोने की जघवरें की जगा मिल जाईगी लेटने की जगा इस अंधर जहना बहुत तर भींच में रहे हो बख्याद आढों में वी तो ज्याद आता होस्टल परुवाइड करते हैं फॡु इस में स्ट मासं प्रवाइड करते हैं लेकिन वहां का खाना में ऐसा होता है कि इस तरह इस में ए् league आति हो जाय होती हैं को पर जहाएं, फ़स्ट हो एन्收ब दोखे हैं इससके बना भी कोई होता तो जो आखाना होता है है और तो यह नहीं को खाना होता है करी वगारा यह जिस तरह भी उसका भी कोई हाल नहीं होता वह भी ऐसे होता है कि क्या मिसाल तो मैंने सीरीज वह शुरू कर ली जिसमें एडिटिंग और यह चीज़ें कर नहीं सकता लेकिन यह के उसमें आपको अगर उन्होंने कोई यह जिस तरह होता है ना तो बस सिर्फ श कर दोती है लेकिन यार कुछ हरसे के लिए दो तीन चार ना जिस तरह भी भी हो तो फिर हमने बर दाष्ट करना पड़ता है सब कुछ लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिन्होंने प्रता है कैसी साल थे साल देज साल ना पर तो पाइंस तो मुझे समझ आता है जब मैं मेरे अमी अबू ने मुझे शूरू से अब तक हॉस्टल से दूर और अपने नजरों में अपने घर में रखके पढ़ाया क्यूं मैंने बहुत बार कोशिश की कि किसी शहर में जाके वहां पढ़ाई करूं जिस तरह किसी और हॉस्टल में रहूं क्योंकि बाकि जो कुछ लड बंदा बहुत बड़े मुसीबत में रहता है बाहिर की बहुत लाइफ हार होती है लेकिन अला के चुकर है जब से मैं आस्ट्रेलिया में हूँ तो यहां मैं चेल हूं मतलब यह अगर हमारे पास एक रूम है तो यहां फुल अजादी है खाना पीना अपना बनाओ खाओ पी यह नदी कि लोग प्लीश माइन मत करना कि ठडिपंड होता है कि शायद हम यहां पे बहुत ज dan करते हैं करें पाकी बात आ में पैसे मिल जब लेकिन होता ने के अस्ट्रेलिया में होस्टल होस्टल तो यहाद हम घर लेते हैं अपना अराम से वहीं पे सब कुछ अब देख लो सामने उपर इस ही लगा हुआ है यह मतलब कूलिंग भी कर सकता है और यह आपके कमरे को गरम भी कर सकता है एर कंडिशनर तो वहां पे तो इस तरह का कोई की जिसमें मैं आपको अकाउंट बनाने से ट्रेडिंग करने तक और ट्रेडिंग करने के जो स्पेशल असूल मेरे खुद के हैं जिनको मैंने डिजाइन किया है तो वह मैं शेयर करूँ ताके आप लोग भी वह सीखें और वहां से इच्छे इच्छे काम कर सकें थैंक यू तो वाचिंग दिस वीडियो और कीप वाचिंग मैं वीडियो और मैं देख रहू मेरे चैनल की ग्रोथ मुझे आम रिली हैपी के बहुत अच्छी ग्रोथ होड़ी और बहुत खुशी होड़ी है थैंक यू सो मच फर स्पोर्टिंग मी और मुझे बताओ कि क्या क्या चीज मेरे इंपरोगते हैं ग्रोथ मैं धेए लगष अग्छी एग जब भीणी यट खुशी के अश्मेर बीडियों ग्रोथ होड़ी मैं तो इस भीडियों नह सैं हैं ऑ्लोथ मैं अड्यों ऑ्याओ को जेस्यों नह स्फुश्श्थ इच्वाराफ को विलीवी और स्फुश्वा झाल झाल झाल